Hello everyone, welcome to Study IQ. So Study IQ के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा Banking Awareness. ये है जनवरी का भाग दो, यानी मैं इसमें 16 जनवरी से लेकर और 31 जनवरी तक की Banking Awareness कवर करूंगा। और इस वीडियो के तुरंत बाद एक और वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको फरवरी महीने की Banking Awareness पढ़ाऊंगा। यहाँ पे आपको एक बात याद रखनी है कि फरवरी क्योंकि छोटा महीना है तो फरवरी की Banking Awareness एक ही वीडियो में होगी, दो वीडियो में नहीं होगी। यानी कि पूरे महीने की एक ही वीडियो आएगा 28 दिन का, क्योंकि छोटा महीना है तो दो अलग-अलग पार्ट में नहीं है। लेकिन जनवरी के Banking Awareness दो पार्ट में पढ़ाई गई है। एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि बहुत बच्चे पूछते हैं। बहुत बच्चे कहते हैं कि सर अगस्त के बाद आपने जो आरबीआई के सर्कुलर हैं वो नहीं पढ़ाए। देखिए, अगस्त महीने तक मैं आरबीआई के सर्कुलर अलग से पढ़ाता था, लेकिन सितंबर से, सितंबर 2022 से ही मैंने जो आरबीआई के सर्कुलर हैं, जो भी इंपॉर्टेंट हैं, सारे आरबीआई के सर्कुलर इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं होते, सारे आपके एग्जाम के सिलेबस में नहीं होते। तो जो आरबीआई के सर्कुलर आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं वो मैं इन्हीं Banking Awareness के वीडियोस के साथ ही आपको पढ़ा रहा हूं लगातार। तो एक भी आरबीआई रिलेटेड न्यूज़ आपकी ऐसा नहीं है कि वो छूटी है, ठीक है। तो उस बारे में आप निश्चिंत रहिए। ये current अफेयर अपने आप में परिपूर्ण है, संपूर्ण है, और इस वीडियो को देखने के बाद आप काफ़ी कॉन्फिडेंट होकर एग्जाम में जा सकते हैं। क्लियर? चलिए जनवरी का जो भाग दो है हिंदी में शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं एचडीएफसी की। तो एचडीएफसी ने अभी-अभी पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए रेज करे हैं बॉन्ड इशू करके। और आप जानते हैं कि जो बॉन्ड है वो क्या होते हैं। बॉन्ड कोई भी जो है बैंक इशू करता है अगर, तो उस पर वो एक फिक्स्ड ब्याज आपको देता है। उस ब्याज को आप कूपन रेट या इंटरेस्ट रेट बोल सकते हैं। तो इसमें जो आपको, अगर आप इनमें इन्वेस्ट करेंगे, और लोगों ने किया है, इनफैक्ट इनिशियली उन्होंने सिर्फ 5,000 करोड़ के किए थे, लेकिन 20,000 करोड़ और ओवर सब्सक्राइब हो गए थे, तो टोटल 25,000 करोड़ रुपए उन्होंने रेज करे हैं। और इसमें जो लोग हैं उन्हें, अ, इन्वेस्ट करना है, अ, 10 साल के लिए, राइट। और 7.97% का उन्हें ब्याज मिलेगा। 7.97% ईयरली कूपन रेट है ये, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, एक कंपनी है नीवा बूपा हेल्थ इंश्योरेंस, जिसका पुराना नाम है Max Bupa health insurance company. ये हेल्थ इंश्योरेंस की कंपनी है। इन्होंने अपना एक हेल्थ इंश्योरेंस प्लान लॉन्च किया है जिसका नाम रखा है रीअश्योर 2। इनका जो पुराना प्लान है उसका नाम था रीअश्योर और नए वाले का नाम है वर्जन 2। नए वाले में फ़ायदा ये है कि जो प्रीमियम भरना होता है आपको वो इसमें 30% तक कम है, ठीक है। तो आप इसमें 5 लाख रुपए से 1 करोड़ रुपए तक का अपना हेल्थ, अ, हेल्थ इंश्योरेंस करा सकते हैं। और 18 से 65 साल के बीच, अ, उम्र अगर आपकी है तभी आप इस पॉलिसी को ले सकते हैं। तो इसका नाम है रीअश्योरेंस 2। ये एक तरह का ये इंडिविजुअल है, मल्टी इंडिविजुअल या फैमिली फ्लोटर, हर तरह में अवेलेबल है। फैमिली फ्लोटर मतलब ये होता है कि पूरे परिवार का इंश्योरेंस उसी एक ही पॉलिसी में हो जाता है, तो ये ध्यान रखिए। तो ये सब तरह से अवेलेबल है। इसका नाम है रीअश्योरेंस 2।
और हमारा एफडीआई कितना आया भारत में, तो ये 9 महीने के अंदर यानी अप्रैल 2022 से दिसंबर 2022, ठीक है, अप्रैल से दिसंबर 2022 जो कि इस फाइनेंशियल ईयर 23 के शुरू के 9 महीने थे, उनमें एफडीआई थोड़ा कम हुआ है। कितना कम हुआ है? 15% कम हुआ है कंपेयर टू फाइनेंशियल ईयर 22 के शुरू के 9 महीने। इसी पीरियड से अगर आप कंपेयर करें एक साल पहले के ईयर ऑन ईयर, तो 15% कम हुआ है। तो कितना एफडीआई आया, ये डेटा दिया है डीपीआईआईटी ने। डीपीआईआईटी मतलब department for promotion of industry and internal trade. तो टोटल एफडीआई आया इंडिया में 36.75 बिलियन डॉलर। और अगर आप एफडीआई के अंदर ये सब चीज़ें भी जोड़ दें, यानी ओवरऑल एफडीआई, एक तो होता है एफडीआई और एक होता है ओवरऑल एफडीआई। ओवरऑल एफडीआई में क्या-क्या हम डाल देते हैं, जैसे equity capital of unincorporated body, reinvested earning and other capital, तो ये था 55 बिलियन डॉलर और अप्रैल से दिसंबर, राइट। तो ये इसमें 8% की गिरावट देखने को मिली। दोनों फिगर याद रख लीजिए। अब ये इसका क्या मतलब है ओवरऑल एफडीआई और एफडीआई? ओवरऑल एफडीआई में क्या होता है, जैसे मान लो किसी फॉरेन कंपनी ने इंडिया में इन्वेस्ट किया, मान लो 1 बिलियन डॉलर, और ये 1 बिलियन डॉलर अब हो गया 1.5 बिलियन डॉलर, यानी इस कंपनी को 500 मिलियन डॉलर का फ़ायदा हो गया। अब ये 500 मिलियन डॉलर वो चाहे तो प्रॉफिट बना के कंट्री से निकाल सकती है, वापस ले जा सकती है, या फिर ये 500 मिलियन डॉलर वो री इन्वेस्ट कर सकती है उसी कंपनी में, राइट, या किसी और कंपनी में। तो उसको बोलते हैं री इन्वेस्ट अर्निंग, यानी जो फॉरेन कंपनियों ने प्रॉफिट कमाया या जो भी एस्केलेशन हुआ वैल्यूएशन में, वो अगर इंडिया में ही है तो फिर हम उसको बोलते हैं री इन्वेस्टेड अर्निंग, और वो भी इसमें कैलकुलेट होता है। तो ऑब्वियसली ओवरऑल एफडीआई ज़्यादा होता है कंपेयर टू एफडीआई। तो दोनों मैंने आपको बता दिए। अगर सिर्फ एफडीआई है तो जनरली वो इसी के बारे में पूछ रहे हैं, तो 36.75 बिलियन, क्योंकि ये नया एफडीआई है, ये वो है जो पूरा नया है, और ये वो है जो नया भी है और इसमें वो जो बढ़ा है वो भी है, राइट। तो नया एफडीआई जो आया वो है 36.75 बिलियन डॉलर और ये 15% कम था कंपेयर टू शुरू के 9 महीने ऑफ फाइनेंशियल ईयर 22। तो एफडीआई अगर पूछें सबसे ज़्यादा कौन से, अ, सेक्टर में आया, तो computer software and hardware manufacturing, इसमें सबसे ज़्यादा आया कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, इसमें 8 बिलियन डॉलर का एफडीआई आया, 8.07 बिलियन डॉलर। दूसरे नंबर पे आया सर्विस सेक्टर में। सर्विस सेक्टर में क्या-क्या आ जाता है? सर्विस सेक्टर में आउटसोर्सिंग आ जाता है। आउटसोर्सिंग जैसे IT, ITES, BPO वगैरह, बीएफएसआई सेक्टर आ जाता है, banking, financial sector, financial services sector, banking sector. तो इसमें आया सर्विसेज सेक्टर में आया 6.56 बिलियन डॉलर। सर्विसेज सेक्टर में हॉस्पिटैलिटी बिजनेस भी आ जाता है, होटल्स, रेस्टोरेंट, ये सब भी आ जाते हैं।
फिर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा एफडीआई आया। अगर पूछें किस स्टेट में एफडीआई सबसे ज़्यादा आया तो महाराष्ट्र में आया। 10.76 बिलियन डॉलर का जो एफडीआई आया शुरू के नौ महीनों में वो महाराष्ट्र में आया। दूसरे नंबर पे कर्नाटक था 8.77 बिलियन डॉलर और तीसरे नंबर पे दिल्ली 6.11 बिलियन डॉलर। किस कंट्री से एफडीआई सबसे ज़्यादा आया तो आंसर है सिंगापुर। सिंगापुर जो है वो टॉप इन्वेस्टिंग कंट्री रहा। टोटल 13.707 बिलियन डॉलर का एफडीआई सिंगापुर से आया। अब बात करते हैं एक इंश्योरेंस कंपनी की, Aditya Birla Sun Life insurance. इन्होंने एक नया प्लान लॉन्च किया है और इस प्लान का नाम इन्होंने क्या रखा है, अनमोल सुरक्षा कवच। ठीक है, क्योंकि ये डायरेक्ट आ सकता है कि अनमोल सुरक्षा कवच किस कंपनी ने लॉन्च किया है। इसमें डिटेल में आपको नहीं जाना होता कि इसमें सम अश्योर्ड कितना है, इतना डिटेल नहीं पूछते हैं। हाँ, अगर एलआईसी का प्लान है कोई या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है तो उसमें पूछ सकते हैं थोड़ा सा डिटेल, बट प्राइवेट कंपनियों के इंश्योरेंस प्लान वगैरह में कुछ इतना पूछते नहीं है। तो बेसिकली लाइफ इंश्योरेंस प्लान है ये। इसमें अगर आपकी एज जो है 25 से 55 के बीच है तो आप अपना लाइफ इंश्योरेंस करवा सकते हैं। इसका नाम है अमृत, इसका नाम है अनमोल सुरक्षा कवच। और एक अमृत कलश है, ये डिपॉजिट स्कीम है, ये सबके लिए है, सीनियर सिटीज़न के लिए भी है और नॉर्मल सबके लिए है। बाकी सीनियर सिटीजन्स जो हैं उनको ज़्यादा ब्याज मिलेगा इसमें। अगर आप अपना पैसा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में रखवाते हो 400 दिनों के लिए तो इसमें जो पैसा है आपको एफडी में, फिक्स डिपॉजिट में 400 दिनों तक रखवाना है, ठीक है। और आपको अगर सीनियर सिटीज़न है तो आपको मिलेगा साढ़े सात से ज़्यादा, seven point six percent interest. और अगर आप नॉर्मल कोई भी इंडियन है तो आपको मिलेगा 7.1%, यानी सीनियर सिटीज़न को 0.5% ब्याज ज़्यादा मिलेगा। इतना ही नहीं, अगर आप एसबीआई के स्टाफ हैं या पेंशनर हैं तो आपको एक्स्ट्रा 1% मिलेगा। एसबीआई स्टाफ या पेंशनर हैं तो आपको 1% ब्याज ज़्यादा मिलेगा। इसका नाम है अमृत कलश और ये fix deposit scheme State Bank of India ने शुरू करी है। 400 दिनों के लिए पैसा आपको डिपॉजिट कराना है। अब बात करते हैं सेबी की। तो सेबी जो है उसने एक चीज़ करी है, एक लैंग्वेज होती है जिसे बोलते हैं XBRL। ये मैं सिर्फ आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इसकी फुल फॉर्म एग्जाम में आ सकती है। बेसिकली क्या है, वो कंपनियाँ जो आईपीओ करना चाहती हैं उसके लिए आप जानते हैं जब वो कंपनी आईपीओ करती है तो एक रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस होता है जो कंपनी इशू करती है, जिसमें उसकी सारी इन्फॉर्मेशन होती है, उसका रेवेन्यू, लीडर, उसकी किस पर्सन की कितनी उसमें हिस्सेदारी है, ये सब पढ़ के, रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस को पढ़ के जो है इन्वेस्टर एक इन्फॉर्म डिसीजन ले सकते हैं कि उन्हें उस कंपनी में इन्वेस्ट करना है कि नहीं। इसके अलावा और भी डॉक्यूमेंट वगैरह जो है वो फाइल होते हैं आईपीओ से रिलेटेड। तो अब ये कहा है सेबी ने कि वो XBRL format में उसको फाइल कर सकते हैं। XBRL क्या होता है? एक्सटेंसिबल बिजनेस रिपोर्टिंग लैंग्वेज। ये एक तरह की लैंग्वेज है जो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में यूज़ होती है और इसमें ये मतलब पूरे वर्ल्ड में यूज़ होती है लैंग्वेज बिजनेस के लिए। ये जो लैंग्वेज है बिजनेस और फाइनेंशियल डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए होती है। अगर आपको किसी कंपनी का बिजनेस डेटा या फाइनेंशियल डेटा इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफ़र करना है तो आप इस लैंग्वेज में कर सकते हैं XBRL। तो इससे काफ़ी फ़ायदा होता है, आप इससे एनालिसिस कर सकते हैं डेटा का, बिजनेस इन्फॉर्मेशन को कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो सेबी ने ये कहा है, सेबी ने इंट्रोड्यूस करा है अभी-अभी कि अगर आप आईपीओ करना चाहते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग करना चाहते हैं, शेयर मार्केट में अपने आप को लिस्ट करना चाहते हैं, तो आप अपने पेपर फाइल करना चाहते हैं तो XBRL format में कर सकते हैं। कौन सी कंपनी है जिसने इंश्योरेंस मॉल लॉन्च किया है, जिसमें बहुत सारे इंश्योरेंस प्रोडक्ट एक ही जगह पे आपको मिल जाएंगे? तो ये बजाज फाइनेंस ने करा है। बजाज फाइनेंस ने इंश्योरेंस मॉल लॉन्च किया है। इसमें बजाज ने पार्टनरशिप करी है दूसरी इंश्योरेंस कंपनियों के साथ भी। आपको यहाँ पे बहुत सारे जो प्रोडक्ट हैं, जैसे आपको पॉलिसी बाजार पे मिलते हैं ना, बहुत सारे प्रोडक्ट एक ही जगह पे मिल जाते हैं इंश्योरेंस के, फिर आपको जो पसंद है आप खरीद सकते हैं। वैसे ही वैसे ही जो है आप यहाँ पे भी बजाज का इंश्योरेंस मॉल है, इसमें भी आप ना सिर्फ बजाज बल्कि दूसरी कंपनियों के भी प्रोडक्ट आप यहाँ पे खरीद सकते हैं। तो ये पोर्टल है, इसका नाम है इंश्योरेंस मॉल। इनफैक्ट अभी मैंने खोल के देखा था इंश्योरेंस मॉल की वेबसाइट, तो उस पर एसबीआई के प्रोडक्ट भी लिस्ट किए हुए हैं। अब बात करते हैं सेबी। सेबी ने एक गाइडलाइन निकाली है, वैसे तो बहुत लंबी और एक्सटेंसिव गाइडलाइन है, लेकिन आपके लेवल के लिए बस आपको ये याद रखना है, ये जो गाइडलाइन है सेबी के द्वारा, ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को लेकर है कि जो हमारे भारत में क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हैं, राइट, तो उनको क्या करना चाहिए। पहली बात तो ये याद रखिए, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी जो होती है वो किसी कंपनी को एक रेटिंग देती है, किसी कंपनी को रेटिंग देती है। और इसमें यह कहा गया है कि जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हैं उन्हें क्या करना है, उन्हें अगर मान लो कोई कंपनी है जिसने तीन महीने तक लगातार non submission of no default statement, यानी कहने का मतलब अगर कोई कंपनी है उसने अपना नो डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट तीन महीने तक सबमिट नहीं किया, तो उसको, उसको आप आईएनसी का दर्जा दे सकते हैं, क्योंकि उसने एनडीएस नो डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट को सबमिट नहीं किया। तो तीन महीने तक अगर नहीं किया तो आप जो है उसे सात दिन के अंदर अंदर, मतलब तीन महीने के बाद सात दिन के अंदर अंदर आपको उसे आईएनसी का दर्जा देना है। आईएनसी क्या होता है? Issuer not cooperating, issuer not cooperating. एक और बात कही है इसमें, आप चाहें तो तीन महीने से पहले भी दे सकते हैं उसे आईएनसी का दर्जा, वो आपके ऊपर है। लेकिन अगर तीन महीने बीत गए तो सात दिन के अंदर अंदर जो है आपको वो उसे आईएनसी डिक्लेयर करना पड़ेगा कि वो issuer not cooperating. Is that clear? दूसरी बात एक और कही है इसमें, अगर कोई क्रेडिट रेटिंग एजेंसी कोई कमेटी बनाती है किसी कंपनी को रेटिंग देने के लिए, तो इस कमेटी में इस क्रेडिट रेटिंग एजेंसी का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ नहीं होना चाहिए। ठीक है, जो बहुत ही सीनियर पर्सन है डायरेक्टर लेवल के, वो इस कमेटी में नहीं होने चाहिए, ये बात भी की गई है।
रेलटेल कॉरपोरेशन जो है इसको कॉन्ट्रैक्ट मिला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। रेलटेल आप जानते हैं हमारे रेलवेज में जो टेलीकॉम सर्विसेज प्रोवाइड करता है वो है रेलटेल। तो रेलटेल को कितने रुपए का कॉन्ट्रैक्ट मिला है? रेलटेल को दो सौ तिरपन करोड़ रुपए का, 253.35 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट मिला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो एटीएम है भारत में, उसमें ये फोर जी कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा। फोर जी कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा। तो four G L T E connectivity पंद्रह हज़ार से ज़्यादा off site A T M. Off site A T M मतलब क्या होता है? एटीएम दो तरह के होते हैं, एक ऑन साइट और एक ऑफ साइट। ऑन साइट का मतलब होता है जो बैंक के अंदर ही होता है एटीएम। कई बार आप जाएंगे एटीएम में, वो बैंक के साथ में ही होता है या बैंक के अंदर ही होता है, उसे बोलते हैं ऑन साइट। और एक होता है ऑफ साइट जो स्टैंड अलोन होता है, अकेला, वहाँ पे कोई बैंक नहीं होता साथ। जैसे फॉर एग्जांपल कोई अगर एटीएम किसी मॉल में है या पेट्रोल पंप के ऊपर है या रेलवे स्टेशन पे है, तो वो ऑफ साइट एटीएम है। तो पंद्रह हज़ार ऑफ साइट एटीएम एसबीआई के उन पे four G L T E connectivity देगा RailTel corporation of India. Is that understood? तो ये ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने अपना एक प्राइवेट क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर लॉन्च करा है जिसका नाम है महाबैंक नक्षत्र। जहां भी आप ये वर्ड देखें ना महा, आप समझ जाइए कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र की बात हो रही है। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने आजकल क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी हो गया है, पूरा डिजिटल बैंकिंग है तो सारा डेटा आपको रेडिली अवेलेबल रखना पड़ता है, कस्टमर को कभी भी चाहिए हो तो क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी है। तो इनका जो क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उसको इन्होंने नाम दिया है महाबैंक नक्षत्र। और कोटक महिंद्रा बैंक ने एक पोर्टल बनाया है जिसका नाम है कोटक फिन। ये डिजिटल बैंकिंग और वैल्यू एडेड सर्विसेज अपने क्लाइंट्स को देने के लिए कोटक फिन इन्होंने बनाया है। अब बात करते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई थी। उस कमेटी का काम क्या था? तो भारत में एक कंपनी है जो insolvency and bankruptcy board of India के द्वारा इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग में चली गई, राइट। तो वो जो कंपनी है S R E I, S R E I, तो एस आर ई आई में दो कंपनियां हैं, S R E I infrastructure finance limited और S R E I equipment finance limited. तो ये दिवालिया हो गई थी कंपनी, तो इसको रन करने के लिए एक कमेटी बनाई थी आरबीआई ने। उसके जो भी प्रोमोटर वगैरह थे उनको हटा दिया था मैनेजमेंट से और आरबीआई ने कमेटी बनाई थी, ठीक है। और इस कमेटी में, इस कमेटी में तीन लोग थे। अब तीन में से एक ने रेजिग्नेशन दे दिया था, तो उनको रिप्लेस करा है, तो उनको रिप्लेस किया गया है अभी। तो कौन बने हैं? वी रामाचंद्र। वी रामाचंद्र जो हैं ये चीफ जनरल मैनेजर हैं केनरा बैंक के। इनको इन तीन पर्सन के अंदर जगह मिली है, तो ये बस याद रखिए। और ये तीन लोग जो मिलके, जो इनकी कमेटी है वो एस आर ई आई को चलाएंगी। एस आर ई आई का मैनेजमेंट अब इनके हाथ में है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी अभी ऑथोराइज कर दिया है, अप्रूवल दे दिया है बत्तीस एग्जिस्टिंग पेमेंट एग्रीगेटर को। पेमेंट एग्रीगेटर क्या होता है और पेमेंट गेटवे क्या होता है?
मान लो आपने आपने कोई वेबसाइट बनाई, ठीक है, आपने कोई वेबसाइट बनाई जिस पे आप कुछ बेचते हो। मान लो आप बेचते हो दवाइयाँ, आप मेडिसिन बेचते हो। अब जो आपका कस्टमर है, मान लेते हैं आपका कस्टमर जो है उसके पास एच डी एफ सी का अकाउंट है, तो आपकी वेबसाइट का नाम है, मान लेते हैं W W W dot pharma dot com. Customer आया, उसने दवाई खरीदी। ऑब्वियसली सारी तरह की दवाइयाँ आप ऑनलाइन नहीं बेच सकते, कुछ दवाइयाँ हैं जिनके लिए आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन अपलोड करवाने पड़ते हैं, जिनको बोलते हैं शेड्यूल एच दवाइयाँ, शेड्यूल एच। लेकिन हाँ, मान लो ओवर द काउंटर प्रोडक्ट है, मान लो किसी को हॉर्लिक्स लेना है तो हॉर्लिक्स लेने के लिए भी वो दवाई की दुकान पे जा सकता है, या विक्स विक्स लेनी है, स्टेप्सिल्स लेनी है, क्रीम लेनी है, कोई शैम्पू लेना है, ये सब भी मिलता है दवाई की दुकान पे। तो फार्मा डॉट कॉम आपकी वेबसाइट है, उस पर किसी पर्सन ने शॉपिंग करी। अब शॉपिंग करी तो उसका account H D F C bank में है, है ना। तो आपको आपके आपकी जो वेबसाइट है उस पर H D F C bank का क्या होना चाहिए, गेटवे होना चाहिए ना। इसी तरह से अब कोई पर्सन है, उसका अकाउंट एक्सिस बैंक में है, तो आपके पास क्या होना चाहिए, एक्सिस बैंक का गेटवे, पेमेंट गेटवे होना चाहिए। पेमेंट गेटवे जो होता है वो पेमेंट करने के काम आता है ऑनलाइन, ठीक है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है, आप पहले H D F C bank के पास जाओगे, इनसे कहोगे मुझे आपका गेटवे चाहिए, चलो जी लगवा लो, तभी तो एच डी एफ सी वाला आपका पेमेंट कर पाएगा आपकी वेबसाइट पे। फिर आप एक्सिस बैंक के पास जाओगे, फिर आप आई सी आई सी के पास जाओगे, आप बैंकों के चक्कर ही लगाते रहोगे। इससे अच्छा ये है, अलग अलग पेमेंट गेटवे के बजाय आप क्या करो, एक पेमेंट एग्रीगेटर के पास चले जाओ। एग्रीगेटर मतलब जो एग्रीगेट करता है, इकट्ठा करता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने अमेजोन पे कोई चीज़ खरीदी तो एक विंडो बनी हुई आ जाती है, उसमें लिखा होता है कि भाई आप नेट बैंकिंग करना चाहते हो, यूपीआई करना चाहते हो, आप वॉलेट से पे करना चाहते हो, या आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से। तो एग्रीगेटर के पास जो होते हैं हज़ारों गेटवे होते हैं, इसलिए उसको एग्रीगेटर बोलते हैं। क्लियर? जैसे सीसी एवेन्यू, स्टडी आईक्यू पे जो हमने लिया हुआ है वो सीसी एवेन्यू का एग्रीगेटर लिया हुआ है। हमने पहले रेजर पे का भी हम यूज़ करते थे, बाकी पाइन लैब्स का यूज़ कर सकते हो, मतलब कोई कम कंपनियों की कमी नहीं है, आप जिस जो आपको ठीक लगे एग्रीगेटर वो ले लो, ठीक है। तो इस पर क्या होगा, मुझे अब सबसे अलग अलग बात करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे अब ऐसा नहीं कि पेटीएम से जाके बात अलग करूं, फ़ोन पे से अलग करूं, अमेजॉन पे से अलग करूं, उससे अलग करूं। एग्रीगेटर मुझे सारी सारे गेटवे एक ही उसमें दे देगा, तो इसको बोलते हैं पेमेंट एग्रीगेटर। और पेमेंट एग्रीगेटर ऑफलाइन भी होते हैं, ऑनलाइन भी होते हैं। इसका क्या मतलब है? ये जो मैंने आपको एग्जांपल दिया ये तो ऑनलाइन का दिया, लेकिन आपको मान लो पॉइंट ऑफ सेल मशीन, आप बिग बाज़ार में गए, बिग बाज़ार में आपने टी शर्ट खरीदी और वहाँ पे आपको उसकी पेमेंट करनी है तो वो ऑफलाइन हो गया, है ना। वहाँ पे आपसे वो वही पूछेगा कि भाई कैसे पेमेंट करना चाहते हो, वो आपके सामने मशीन रख देगा, मशीन में क्यूआर कोड आ जाएगा, या वहाँ पे कार्ड स्वाइप करोगे या जो भी करोगे। तो बत्तीस हमारे ऐसे पहले से पेमेंट एग्रीगेटर हैं जो एग्जिस्ट करते हैं, जो पुराने हैं, राइट। बत्तीस एग्रीगेटर जो ऑनलाइन नहीं थे, अब उनको ऑनलाइन पेमेंट एग्रीगेटर के तौर पे काम करने की परमिशन या अप्रूवल, इन प्रिंसिपल अप्रूवल जो है वो आरबीआई ने दे दिया है। अब देखो, आरबीआई जब अप्रूवल देता है ना, तो दो तरह का अप्रूवल देता है। एक होता है in principle approval. In principle ये है कि हाँ अभी हम मान गए हैं, आपको हमने हाँ कर दी है, लेकिन अभी हम चेक करेंगे सारी चीज़ें कि भाई आपकी कंपनी ठीक है नहीं है, मतलब जो आपने कहा, जैसे ड्यू डिलीजेंस करेंगे, हम ऑडिट करवाएंगे आपके अकाउंट, तो ये सब काम हम करेंगे, राइट, ये सब काम हम करेंगे। तो इन प्रिंसिपल ऑथोराइजेशन जो है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको फाइनल ऑथोराइजेशन मिल गया। फाइनल ऑथोराइजेशन जो आपको मिलेगा वो मिलेगा payment and settlement system act जो आया था 2007, इसके सेक्शन 7 के तहत, ठीक है ना। तो वो उसके लिए पहले ऑडिट होगा, तो सिस्टम ऑडिट रिपोर्ट आपको सबमिट करनी होगी एक चार्टेड अकाउंटेंट से बनवा के, सीए से बनवा के आरबीआई को, और आरबीआई देखेगा हाँ ठीक है सारे कागज़ पूरे हैं वो हैं, तो फिर वो आपको एक फाइनल अप्रूवल दे देगा। Is that understood? तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। और ये बत्तीस कंपनियां कौन सी हैं, यहाँ पे इनके नाम मैंने लिख दिए हैं, इनको इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिला है। ये आपको बत्तीस नाम याद रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप ये याद रखिए कि बत्तीस जो पुराने पेमेंट एग्रीगेटर थे अब वो ऑनलाइन पेमेंट एग्रीगेटर के तौर पे भी काम कर पाएंगे। एक कंपनी है वक्रांगी, आरबीआई ने इसको कहा था कि आप जो है वाइट लेबल एटीएम मत आ, वो करो, मतलब वाइट लेबल एटीएम ऑपरेट करने की परमिशन नहीं दी थी इसे, लेकिन अब जो है इसको रिन्यू कर दिया है, मतलब इसका जो ऑथराइजेशन है, तो अब ये वाइट लेबल एटीएम जो इशू वो कर सकता है, चला सकता है, कब तक? इकतीस मार्च 2024 तक चला सकता है। तो वक्रांगी जो है इनके भारत में छः हज़ार दो सौ तिरासी वाइट लेबल एटीएम है। वाइट लेबल एटीएम वो होते हैं जो एक नॉन बैंक कंपनी के होते हैं, जैसे एनबीएफसी का अगर एटीएम है तो वो वाइट लेबल है क्योंकि ये नॉन बैंक कंपनी है, राइट। तो ये ध्यान रखिए। और वाइट लेबल एटीएम काफ़ी हेल्प करते हैं लोगों की उन एरियाज़ में जहाँ पे बैंक के एटीएम नहीं होते। तो वक्रांगी को ये परमिशन मिल गई है कि वो वाइट लेबल एटीएम को चला सकता है इकतीस मार्च 2024 तक। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो एफसीआरए होता है, foreign contribution regulation act related transaction code apply कर दिया है एनईएफटी और आरटीजीएस में, अगर जो है पैसा बाहर से आ रहा है। इसका क्या मतलब होता है? मान लो भारत में कोई एनजीओ है, है ना, कोई नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसे फॉरेन कंट्री से पैसा मंगाना है, तो इसको क्या करना पड़ता है? State Bank of India Delhi, SBI का एक दिल्ली में ऑफिस है, वहाँ पे एफसीआरए अकाउंट खोलना पड़ता है।
एफसीआरए अकाउंट मतलब foreign contribution regulation act account. मान लो फॉरेन कंट्री में कोई कोई पर्सन है या कोई कंपनी है, वो इस एनजीओ को डोनेट करना चाहती है, ठीक है। मान लो teach for India, teach for India एक बहुत जानी मानी एनजीओ है, तो ये फॉरेन कंट्री का कोई पर्सन बहुत इंप्रेस होता है और इसे कहता है ठीक है मैं आपको पच्चीस हज़ार डॉलर का डोनेशन करना चाहता हूँ, करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन टीच फॉर इंडिया को क्या करना पड़ेगा, एसबीआई दिल्ली में, ध्यान रखिए एसबीआई है ये सिर्फ, ठीक है, इसी में एफसीआरए अकाउंट खोल सकते हैं, किसी और में नहीं। तो एसबीआई दिल्ली में आपको एक एफसीआरए अकाउंट खोलना पड़ेगा, इस अकाउंट में ये पैसा आ जाएगा और वहाँ से फिर आप जो है जिस काम के लिए आपने ये पैसा लिया है उनसे वो बताना पड़ता है वहाँ पे, और जिस काम के लिए आपने वो पैसा लिया है फिर आप उसको में उसको खर्च कर सकते हैं। उसका ऑडिटिंग होता है बाकायदा, हर एनजीओ को रिटर्न वगैरह फाइल करना होता है। अब कहने का मतलब ये है कि जो पैसा आता है भारत में वो कैसे आता है। एक तो है कि भाई वो डायरेक्ट आ जाता है, ठीक है ना, डायरेक्ट आ गया, तो यहाँ पे वही लिखा है कि जो एफसीआरए अकाउंट है उसमें पैसा डायरेक्टली आ गया किसी फॉरेन बैंक से, है ना। ये पैसा कैसे आता है, स्विफ्ट के थ्रू आता है। ये पैसा जो है किसके थ्रू आता है, स्विफ्ट के थ्रू आता है। स्विफ्ट एक टेक्नोलॉजी है, उसके थ्रू आता है, ठीक है। Society for inter bank world wide, वो बहुत लंबी फुल फॉर्म है, उस पर मत जाइए। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि ये फॉरेन कंट्री से जो पैसा है पहले एक इंटरमीडिएट बैंक में आएगा। इंटरमीडिएट बैंक हो सकता है मान लीजिए एचडीएफसी में आ गया, और एचडीएफसी फिर एनईएफटी या आरटीजीएस के थ्रू इसमें एफसीआरए में भेज देगा। तो मैं रिपीट करता हूं, जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन आते हैं भारत में, डोनेशन वगैरह आते हैं, वो या तो एफसीआरए अकाउंट से सीधे रिसीव हो जाते हैं या फिर इंडियन इंटरमीडियरी बैंक होते हैं बीच में जो एनईएफटी या आरटीजीएस करते हैं। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या कहा है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यह कहा है कि जब आप एनईएफटी करो या आरटीजीएस करो तो फिर आपको काफ़ी सारी चीज़ें हमें और बतानी पड़ेंगी, ठीक है। वो क्या-क्या बतानी पड़ेंगी तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये इंस्ट्रक्शन लागू हो गए हैं 15 मार्च 2023 से। ये है वो सर्कुलर आरबीआई का। और क्या-क्या बताना पड़ेगा तो यहाँ पे देखिए, ये इनको इसमें बहुत डिटेल में मत जाइए। तो अगर आप एनईएफटी कर रहे हैं तो ये सब आपको बताना पड़ेगा। अब ये भी एनईएफटी भी दो तरह का है, एक ट्रांजैक्शन विदाउट एलईआई और एक है ट्रांजैक्शन विद एलईआई। एलईआई क्या होता है? लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। ये 20 डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है। अगर 50 करोड़ रुपए से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन होती है तो ये चाहिए होता है। अगर मान लो 50 करोड़ रुपए से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन हो रही है क्रॉस बॉर्डर, मतलब एक कंट्री से दूसरे कंट्री में, तो एलईआई कंपलसरी होता है। तो अब आप एनईएफटी अगर कर रहे हैं विद विदाउट एल ई या विद एलईआई, तो इसमें ये सब चाहिए, डोनर का एड्रेस, डोनर कौन है, क्यों भेज रहा है, क्या पर्पज़ है रेमिटेंस का, कंट्री कौन सी है डोनर की, कौन सी करेंसी में भेज रहा है, तो ये सब चाहिए होता है। तो ये सब बस गाइडलाइंस आई हैं। आरटीजीएस अगर आप कर रहे हो तो ये सब चाहिए आपको, ये सब गाइडलाइंस हैं। तो इतना डिटेल में मत जाइए, बस ये है कि आरबीआई ने ये कहा है कि अब आपको जो जो डेटा है वो काफ़ी सारा देना पड़ेगा, राइट। अगर आप N E F T R T G S के थ्रू पैसा मंगा रहे हैं इंटर इंडियन इंटरमीडिएट बैंक से, तो इन बैंक्स को आर बी आई को ये सारा डेटा देना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं माइक्रो एटीएम्स की। माइक्रो एटीएम क्या होते हैं? माइक्रो एटीएम आपने देखे होंगे बहुत जगह पे। माइक्रो एटीएम को स्मॉल एटीएम भी बोलते हैं क्योंकि ये छोटे साइज़ के होते हैं। कार्ड स्वाइप मशीन भी बोलते हैं। ये पोर्टेबल होते हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह आप इन्हें ले जा सकते हैं, और हैंड हेल्ड होते हैं। तो इनसे क्या-क्या फैसिलिटी होती हैं, आप पेमेंट कर सकते हैं। रिमोट लोकेशन में तो ये बहुत यूज़फुल हैं। आप इनसे आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। आप इनसे मनी डिसबर्सल जो है, कार्डलेस मनी डिसबर्सल वो करवा सकते हैं। तो ये सब काम इनके होते हैं, राइट। तो एक माइक्रो एटीएम या स्मॉल एटीएम की सबसे अच्छी बात ये होती है कि एक तो ये लो कॉस्ट होते हैं, मतलब एक ही अठारह सौ रुपये से स्टार्ट हो जाते हैं। जो मैंने देखे थे अमेज़ॉन वगैरह पे या कहीं और, मतलब मैंने देखे थे पंद्रह सौ रुपये में आपको मिल जाता है। तो बहुत सस्ते हैं, कोई बहुत महंगी मशीनें नहीं है ये। और जो बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट होता है, जो पर्सन गांव-गांव में जाता है इनको लेकर, उस बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट वो किसी भी बैंक का क्यों ना हो, जैसे एसबीआई के भी बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट होते हैं, कई कई बैंकों के बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट होते हैं जो जाते हैं गाँव में, लेकिन वो डिपॉजिट या विड्रॉ किस कोई भी बैंक का कर सकता है। मतलब ऐसा नहीं है कि एसबीआई का बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट जा रहा है अगर किसी गांव में माइक्रो एटीएम को लेकर, तो ऐसा नहीं है कि वो एसबीआई की पेमेंट करेगा, वो किसी भी बैंक की पेमेंट डिपॉजिट या विड्रॉल कर सकता है। तो कस्टमर की जो आइडेंटिटी होती है वो ऑथेंटिकेट एक बार हो जाती है और फिर आप इस पर कई तरह की सेवाएं ले सकते हैं। तो ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ माइक्रो एटीएम क्या होते हैं, क्योंकि माइक्रो एटीएम बड़ी तेज़ी से बढ़े हैं इंडिया में, ठीक है। तो कितने माइक्रो एटीएम हैं तो आपको बता देता हूँ। जब दिसंबर 2020 ख़त्म हुआ तो भारत में टोटल साढ़े तीन lakh three point five six lakh micro ATM थे। फिर एक साल बाद यानी दिसंबर 2021 में ये बढ़ के कितने हो गए, ये हो गए 5.9 लाख। और अब जो लेटेस्ट डेटा आया है वो क्या है, वो है दिसंबर 2022 जब ख़त्म हुआ, अभी तीन महीने पह-, तीन महीने भी नहीं हुए, जब दिसंबर 2022 ख़त्म हुआ तो ये हो गए 14.19 लाख, यानी भारत में लगभग 15 लाख के आस, 15 लाख से थोड़े कम माइक्रो एटीएम हो गए हैं। हालांकि इनसे जो पैसा ट्रांसफ़र होता है, पैसा विड्रॉ या पैसा ट्रांसफ़र वगैरह, वो उसमें बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आया, राइट। कुछ बहुत ज़्यादा चेंज उसमें नहीं आया। तो इससे ये पता चलता है कि नंबर ऑफ़ ट्रांजैक्शन तो बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ़ माइक्रो एटीएम भी बढ़ रहे हैं, लेकिन अमाउंट कम हो रहा है। जो पहले लोग इनसे अमाउंट भेजा करते थे या विड्रॉ किया करते थे पैसा, वो सब जो अमाउंट है वो कम हो रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा इंक्रीज देखने को नहीं मिला। जैसे अगर मैं कैश विड्रॉ की बात करूँ ना, तो जब हमारे पास सिर्फ साढ़े तीन लाख माइक्रो एटीएम थे तो टोटल कितना कैश विड्रॉ हुआ था उस साल में, कैलेंडर ईयर में, वो था 19.67 लाख करोड़।
जब ये लिखा ना कैश विड्रॉल स्लो डाउन, तो कैश विड्रॉ वगैरह आप, क्योंकि अब यूपीआई वगैरह आ गया ना, तो इतना कोई कैश वगैरह विड्रॉ करो फिर भेजो फिर दो किसी को, उतना ज़रूरत नहीं है। यूपीआई ने ही सब टेक ओवर कर लिया। तो गांव-गांव में अब यूपीआई पहुंच रहा है, स्मार्टफोन्स बढ़ रहे हैं। अभी तो 40% इंडिया के पास भी स्मार्टफोन नहीं है। एक बार सोचिए सबके पास स्मार्टफोन आ गए हाथ में तो हर व्यक्ति यही करेगा, फिर यूपीआई वगैरह ही करेगा, तो यूपीआई तो बढ़ेगा ही। अब जब हमारे पास 5.9 लाख थे, राइट, तो जो टोटल जो कैश विड्रॉ हुआ था वो था 25.2 लाख करोड़। अब हमारे पास ये 6 लाख से बढ़ के 14 लाख पहुंच गए एक साल में, ठीक है। लेकिन जो कैश विड्रॉ हुआ वो 25.2 लाख करोड़ से 25.5 लाख करोड़ ही हुआ। तो नंबर ऑफ जो ट्रांजैक्शन है वो तो बहुत बढ़ गए, वैल्यू ऑफ ट्रांजैक्शन लेकिन जो है वो कम हो गई है। Is that clear? तो ये बस आया है एक डेटा आरबीआई की तरफ से कि माइक्रो एटीएम हमारे पास कितने हैं। अच्छा, जो माइक्रो एटीएम है सबसे ज़्यादा कौन सी कंपनी के हैं ये आप पूछ लें तो आपसे। तो भारत में अगर मैं बात करूं 14.19 लाख माइक्रो एटीएम जो हैं, इनमें से सबसे ज़्यादा यानी एक चौथाई 3.55 लाख ये हैं फिनो पेमेंट बैंक के, फिनो पेमेंट बैंक। तो अगर कोई पूछे कि भाई पेमेंट बैंक की इंपॉर्टेंस क्या है, पेमेंट बैंक जो है लोन दे नहीं सकता, क्रेडिट कार्ड दे नहीं सकता, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं पेमेंट बैंक के ऊपर। तो आप बताइए कि देखिए माइक्रो एटीएम तो जो है पेमेंट बैंक के बहुत सारे हैं। इसी तरह से दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा जो माइक्रो एटीएम है वो है एसबीएम बैंक के, इनके हैं 3.3 लाख। और तीसरे नंबर पे फिर से एक पेमेंट बैंक है एनएसडीएल पेमेंट बैंक, इनके हैं 2.25 lakh devices. Is that clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन से संगठन ने एक योजना शुरू करी है निधि आपके निकट द्वितीय? 2015 में जो भविष्य निधि अदालत है, पहले इसको क्या बोलते थे? भविष्य निधि अदालत, और 2015 में इसका नाम बदल के कर दिया था निधि आपके निकट। ये भारत के सभी जिलों में ईपीएफओ करवाता है हर महीने की 27 तारीख को। इसमें लोगों की शिकायतों का निवारण होता है, तो ये ग्रीवेंसेस रिड्रेसल प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे इंफॉर्मेशन एक्सचेंज भी होता है। यानी ये एक ऐसे प्लेटफॉर्म की तरह काम करता है निधि आपके निकट, जिसमें डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होता है, स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट डिस्ट्रिक्ट में अपनी बात पहुंचा सकते हैं। हेल्प डेस्क वगैरह भी होते हैं इसमें, और मेनली तो ग्रीवेंसेस रिड्रेसल इसमें होता है। तो ईपीएफओ और ईपीएफओ मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंडर काम करता है। मिनिस्ट्री ऑफ लेबर जिसे बोलते हैं श्रम मंत्रालय, उसके अधीन काम करता है मिनिस्ट्री ऑफ लेबर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, और ये हर महीने की 27 तारीख को ऑर्गेनाइज होगा जनवरी 2023 से, निधि आपके निकट।
एक्सआर स्टार्टअप प्रोग्राम, ये अभी अभी न्यूज़ में था। ये कोलेबोरेशन है मीटी स्टार्टअप हब का, यानी ministry of electronics and IT startup hub, जो स्टार्टअप्स की हेल्प करते हैं, टेक्नोलॉजिकल बेस्ड स्टार्टअप्स की। किसके साथ कोलेबोरेट करके? तो इन्होंने कोलेबोरेट करा है मेटा के साथ। फेसबुक की जो पेरेंट कंपनी है उसका नाम है मेटा। तो अभी इन्होंने 120 स्टार्टअप्स की लिस्ट एक जारी करी है जिनको ये हेल्प करेंगे इस एक्सआर स्टार्टअप प्रोग्राम के तहत। और इसमें किस तरह से हेल्प करते हैं वो, बेसिकली जो भी स्टार्टअप सेलेक्ट होता है तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में उनकी हेल्प की जाती है, उनके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज इंप्रूव करने के लिए हेल्प की जाती है और 20 लाख रुपए का ग्रांट भी उन्हें दिया जाता है। 20 लाख रुपीज़ का ग्रांट दिया जाता है। Is that clear? तो ये स्टार्टअप वो हैं जो अलग-अलग चीज़ों के होते हैं, जैसे इनोवेशन के होते हैं, इसमें वुमेन जो होती हैं उन्हें भी वो दिया जाता है। और अभी के लिए 120 में से 40 जो अर्ली स्टेज स्टार्टअप हैं, 40 अर्ली स्टेज स्टार्टअप हैं जो अलग-अलग फील्ड में, जैसे education, health care, learning and skill, agritech वगैरह, उनको 20 लाख रुपए का ग्रांट दिया जाएगा। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने अनाउंस करा है कि वो ओपन एआई में 10 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेगी? तो ये करेगी माइक्रोसॉफ्ट। और ओपन एआई जो है ना, इन्होंने ही बनाया है चैट जीपीटी। तो आप ये कह सकते हैं कि एक तरह से जो माइक्रोसॉफ्ट है उसने चैट जीपीटी को एक्वायर कर लिया है। Is that clear? Chat GPT को एक्वायर किया है। और अगर आपसे पूछें कि चैट जीपीटी में जीपीटी की फुल फॉर्म क्या है, तो वो है chat generative pre trained transformer. Generative pre trained transformer. जो सरकार है, भारत सरकार, उन्होंने कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का जो एक्टिंग चेयरपर्सन है उसका टेन्योर बढ़ा दिया है। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है डॉक्टर संगीता वर्मा। और कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जो है ये फेयर ट्रेड, इनका जो मेन वो है वो है फेयर ट्रेड। एक कंपटीशन एक्ट आया था भारत में 2002, उसके तहत ये बना था, लेकिन फाइनली बनते बनते 2009 हो गया था। Is that clear? तो कंपटीशन एक्ट 2002, और कंपटीशन एक्ट से पहले जो एक्ट थी उसको बोलते थे monopolies and restrictive trade practices act, यानी एमआरटीपी एक्ट। ये आया था 1969 में, इसको रिपील करके बना था कंपटीशन एक्ट 2002, तो उसी के तहत बना था competition commission of India. Atal innovation mission जो है नीति आयोग का, अटल इनोवेशन मिशन जो है नीति आयोग का, और central board of secondary education, Atal innovation mission of the NITI Aayog, central board of secondary education, और कौन सी कंपनी है जिन्होंने कोलैबोरेट करा है to launch AIoT integration in school curriculum, यानी ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है यानी एआईओटी, उनको मिला के लिखा है एआई प्लस आईओटी, मतलब artificial intelligence internet of thing, उनको स्कूल करिकुलम में इंक्लूड करेंगे। तो ये है इंटेल।
इंटेल इंडिया ये कोर्सेज वगैरह भी लॉन्च करेंगे और बच्चों को काफ़ी अच्छा एक्सपोजर मिल पाए ए आई ओ टी में, तो पहले ही ये उसको इंक्लूड करेंगे स्कूल करिकुलम में। इनमें से आ, कौन सा कंट्री है जिसने जो स्टॉक मार्केट में सेटलमेंट साइकिल है वो टी प्लस वन कर दिया है? टी प्लस वन, और ये लागू हो गया 27 जनवरी 2023 से। तो चाइना के बाद भारत ने करा है, तो आंसर है इंडिया। इंडिया चाइना में भी पूरा टी प्लस वन हर जगह नहीं है, लेकिन कुछ जगह टी प्लस वन है, कुछ जगह टी प्लस टू है। और इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है अगर किसी कस्टमर ने मान लो वेडनेसडे को शेयर खरीदे हैं तो उसके अकाउंट में 24 घंटे यानी थर्सडे तक उसके डीमैट अकाउंट में आ जाएंगे, और जिससे शेयर खरीदे हैं उसको पेमेंट जो है वो भी 24 घंटे में मिल जाएगी, यानी थर्सडे तक मिल जाएगी। तो ये है टी प्लस वन। तो टी प्लस वन अभी इंडिया मेजर इकोनॉमीज़ में पूरी तरह से लागू करने वाला तो पहला ही है, क्योंकि चाइना में पार्शियल है टी प्लस वन, कुछ चीज़ों में है कुछ चीज़ों में नहीं है। तो T plus one settlement cycle India ने स्टार्ट कर दिया है। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने पार्टनर करा है कॉमन सर्विस सेंटर अकेडमी के साथ? ये साइबर संगिनी प्रोग्राम चलाती है, उसके तहत दस हज़ार वुमेन को साइबर सिक्योरिटी में ट्रेनिंग देगी। तो ये कंपनी है ओप्पो इंडिया। साइबर संगिनी प्रोग्राम चलाया है, दस हज़ार वुमेन को साइबर सिक्योरिटी में ये ट्रेनिंग देगी। और कॉमन सर्विस सेंटर जो है ये ministry of electronics and IT के अंडर आते हैं, सामुदायिक सेवा केंद्र। बेसिकली ये 45 दिन का कोर्स चलाएंगे महिलाओं के लिए और इन्हें सर्टिफिकेट भी फिर मिलेगा। एक बार कोर्स पूरा हो गया तो इन्हें साइबर संगिनी का सर्टिफिकेट भी मिलेगा। सर्टिफिकेट इन्हें N I E L I T की तरफ से मिलेगा। N I E L I T यानी कि national institute of electronics and information technology. Atal pension Yojana, इसके 10 मिलियन एनरोलमेंट हुए पहली बार एक साल में, तो इसको एक करोड़ पच्चीस लाख लोगों ने सब्सक्राइब करा। आपको बताना है ये सिर्फ एक साल में पहली बार इतने लोगों ने अटल पेंशन योजना को सब्सक्राइब करा है। अटल पेंशन योजना कौन सा डिपार्टमेंट चलाता है? तो पेंशन से ही समझ जाइए, P F R D A, pension fund regulatory and development authority of India, P F R D A जो है वो इसे चलाता है। और आपकी उम्र 18 से 40 साल के बीच में होनी चाहिए अगर आप इसमें एनरोलमेंट करना चाहते हैं। और इसमें आपको एक हज़ार रुपये से लेके एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार और पाँच हज़ार, ये पांच ऑप्शंस हैं आपके पास। यानी मिनिमम पेंशन आपको मिलेगी एक हज़ार रुपये। जब आपकी उम्र साठ साल हो जाएगी रिटायरमेंट पे आपको जो पेंशन मिलेगी एक हज़ार रुपये पर मंथ, और अगर आप प्रीमियम ज़्यादा भरेंगे तो आपको पाँच हज़ार रुपये पर मंथ भी मिल सकती है। तो इसमें यह भी डेटा आया है अटल पेंशन योजना में कि ये 2015 में लॉन्च हुई थी। ज़्यादातर जो सब्सक्राइबर हैं 82% सब्सक्राइबर वो एक हज़ार रुपये पेंशन वाले हैं।
और सिर्फ 11% ऐसे हैं जो पाँच हज़ार रुपये पर मंथ वाले हैं, राइट। अगर मैं एज वाइज बात करूं तो 21 से 25 साल के जो बच्चे हैं वो स-, जो युवा हैं वो सबसे ज़्यादा हैं, 28% जिन्होंने अटल पेंशन योजना के लिए सब्सक्राइब किया है, राइट। तो 9 मई 2015 को ये प्रधानमंत्री मोदी ने लॉन्च की थी और इसे P F R D A N P S के थ्रू चलाता है। 18 से 40 के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए। और इसमें एक बदलाव ये किया गया था कि अगर आप भारत में इनकम टैक्स भरते हैं तो फिर आप अटल पेंशन योजना के लिए एलिजिबल नहीं हैं और इसमें आपको पूरी लाइफ टाइम जो है वो पेंशन मिलती है। टाटा ट्रस्ट का नया सीईओ कौन बना है? तो अभी-अभी जो है, अम, टाटा ट्रस्ट के जो सीईओ बने हैं उनका नाम है सिद्धार्थ शर्मा। सिद्धार्थ शर्मा 1 अप्रैल से बने हैं। न्हावा शेवा, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को बोलते हैं न्हावा शेवा। इन्होंने लोन लिया है 131 मिलियन डॉलर का, यानी एक हज़ार छियासठ करोड़ रुपए का। अ, जवाहरलाल नेहरू, अ, पोर्ट में जो कंटेनर टर्मिनल है उसको अपग्रेड करने के लिए। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट महाराष्ट्र में है, नवी मुंबई में। और ये जो पोर्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ट्रैफिक यहाँ पे, कार्गो ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, तो इसको अपग्रेड किया जाएगा। ये लोन किससे मिला है? ये मिला है एशियन डेवलपमेंट बैंक से। Gujarat cooperative milk marketing federation जो अमूल ब्रांड के अन-, के तहत डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह को मार्केट करती है, तो Gujarat cooperative milk marketing federation ने अपना अभी-अभी चेयरमैन किसे बनाया है? तो इसके जो चेयरमैन बने हैं अभी-अभी उनका नाम है मिस्टर समल भाई पटेल। समल भाई पटेल। और जो वलमजी भाई पटेल हैं, अ, वलम, अ, ज-, भाई, अ, हम्बल, ये वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। ग्लोबल 500 रिपोर्ट आई है ब्रांड फाइनेंस की, आपको बताना है भारत में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड कौन सा है। तो ये इस रिपोर्ट के हिसाब से, ब्रांड फाइनेंस की रिपोर्ट के हिसाब से, ये रिपोर्ट ब्रांड फाइनेंस ने दी है, तो रिलायंस जियो स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड है इंडिया में। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। और पूरे दुनिया में स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड है गूगल, और जियो दुनिया के टॉप 10 ब्रांड में आ गया है, तो 9th नंबर पे ये दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड है। ब्रांड फाइनेंस का हेडक्वार्टर लंदन में है। ब्रांड गार्डियनशिप इंडेक्स के हिसाब से किसने टॉप किया, मतलब ब्रांड गार्डियनशिप इंडेक्स आया एक, तो इसको किसने टॉप किया? इसको टॉप किया जेनसन हुआंग ने। ये एनवीडिया कंपनी जो कि गेमिंग के ग्राफिक कार्ड बनाती है, तो Jensen Huang is the answer. Jensen Huang पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एक पावरफुल ब्रांड है, ब्रांड के गार्डियन है। और आप देख सकते हैं मुकेश अंबानी नंबर 2 पे हैं, सत्या नडेला जो है वो नंबर 3 पे हैं। अभी अभी एक रिपोर्ट आई है इंडिया एट 100, यानी जब भारत की आज़ादी को 100 साल हो जाएंगे यानी दो हज़ार सैंतालीस, तो तब तक हम 26 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बन सकते हैं। तो ये जो रिपोर्ट है ये किसने दी है? ये रिपोर्ट अर्नस्ट एंड यंग ने दी है। तो आंसर है Ernst and Young. Ernst and Young नाम की जो कंपनी है, कंसल्टिंग कंपनी है ये, इसने ये रिपोर्ट दी है। और ये रिपोर्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो मीटिंग हुई थी डावोस में, वहाँ पे रिलीज हुई थी।
और इन्होंने ये भी कहा कि इस साल तक भारत की पर कैपिटा इनकम पंद्रह हज़ार डॉलर तक हो सकती है और अगर इतनी हो गई तो फिर हम एक डेवलप्ड कंट्री माने जाएंगे। अप्रैल से लेके दिसंबर तक जो ये नौ महीने का पीरियड था, इसमें भारत का चौथे नंबर पे सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर जो है वो कौन रहा? भारत का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर इन नौ महीनों में रहा रशिया, चौथे नंबर पे, क्योंकि सबसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र हमने बाय किया रशिया से और जो डिस्काउंटेड क्रूड ऑयल है वो भी हमने बाय किया। तो जनरली हमारा अमेरिका नंबर वन रहता है, चाइना नंबर दो और यूएई नंबर तीन, जनरली यही रैंकिंग रहती है। चौथे नंबर पे जो सबसे ज़्यादा हमने व्यापार किया वो रशिया के साथ किया शुरू के नौ महीनों में, अप्रैल से दिसंबर। अभी अभी ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट जो वर्ल्ड बैंक की मेन रिपोर्ट है वो रिलीज़ हुई। इसके हिसाब से साउथ एशिया में सबसे वीकेस्ट इकोनॉमी इस समय किसकी है? साउथ एशिया में सबसे वीकेस्ट इकोनॉमी जो है वो है पाकिस्तान की। पाकिस्तान एक ऑलमोस्ट बैंकरप्ट कंट्री है और पाकिस्तान का जो प्रोजेक्शन इकोनॉमिक ग्रोथ का वो भी सिर्फ दो परसेंट का है करंट फाइनेंशियल ईयर में, राइट। तो अगर आप भारत के जो कंट्रीज़ देखेंगे आसपास के, उसमें अफगानिस्तान बैंकरप्ट है, पाकिस्तान बैंकरप्ट है, श्रीलंका बैंकरप्ट है, बस एक बांग्लादेश थोड़ा ठीक कर रहा है, बाकी नेपाल जो है वहाँ भी अनस्टेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो आंसर है पाकिस्तान। अभी अभी किसने रिपोर्ट रिलीज़ करी है? State finances a study of budgets of 2023 financial year. ये रिपोर्ट आरबीआई ने रिलीज़ करी है, इसमें आपको डिटेल में नहीं जाना है, लेकिन इसमें बस बेसिकली यही बताया है कि जो, जो स्टेट्स हैं उनका जीडीपी वगैरह कैसा रहेगा, फिस्कल डेफिसिट कैसा रहेगा। तो अगर मैं फाइनेंशियल ईयर तेईस की बात करूं जो ख़त्म होने वाला है इकतीस मार्च को, उसमें जो फिस्कल डेफिसिट है हमारे स्टेट्स का वो होगा 3.4 परसेंट ऑफ द जीडीपी। ये प्रोजेक्ट करा है आरबीआई ने इस रिपोर्ट में, 3.4 परसेंट ऑफ द जीडीपी. और this is due to broad based economic recovery और रेवेन्यू कलेक्शन जो है वो भी बढ़ रहे हैं स्टेट्स के, जीएसटी कलेक्शन भी बढ़ रहे हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे पूछें कि जो हमारे स्टेट्स हैं इंडिया के उनका उधार कितना रहेगा, तो वो रहेगा 29.5% ऑफ द जीडीपी. तो जो ग्रॉस फिस्कल डेफिसिट है वो रहेगा 3.4% ऑफ द जीडीपी और जो डेप्ट रहेगा वो रहेगा 29.5% ऑफ द जीडीपी. और ये जो fiscal responsibility and budgetary management यानी एफआरबीएम कमेटी के हिसाब से ये 20% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये ज़्यादा है। 20% रिकमेंडेड है, जो डेप्ट है 20% ऑफ द जीडीपी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ग्रॉस फिस्कल डेफिसिट की अगर मैं बात करूं तो that will be 3.4% of the GDP, और अगर मैं हमारे जितने भी स्टेट हैं इंडिया में उनमें डेप्ट की बात करूं तो 29.5% of the GDP for financial year 23। Is that clear?
आगे बढ़ते हैं। रिसेंटली रिलीज ब्रांड फाइनेंस की ग्लोबल 500 रिपोर्ट के हिसाब से सबसे वैल्यूड ब्रांड कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जो वैल्यूड ब्रांड है इस रिपोर्ट के हिसाब से ग्लोबल 500 वो है अमेज़ॉन। तो आंसर है अमेज़ॉन। और अमेज़ॉन की जो वैल्यू है दोबारा से बढ़ रही है और लास्ट ईयर इसकी वैल्यू जो है काफ़ी ज़्यादा वो हो गई थी, घट गई थी, लेकिन Amazon is back now at number one. Amazon की जो वर्थ है वो है दो सौ निन्यानवे पॉइंट तीन बिलियन डॉलर और Apple is at number two, two ninety seven point five billion dollar. ये सबसे वैल्यूएबल ब्रांड्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अभी अभी IT services 25 report release करी है ब्रांड फाइनेंस ने। इसके हिसाब से सबसे स्ट्रांग भारत में IT services brand कौन सा है? सबसे स्ट्रांग जो IT services brand है वो है एक्सेंचर। एक्सेंचर नंबर वन पे था और टीसीएस जो है वो नंबर दो पे रहा। ओईसीडी का चीफ इकोनॉमिस्ट कौन बना है? ओईसीडी पेरिस में हेडक्वार्टर्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, organisation for economic cooperation and development. इसकी जो चीफ इकोनॉमिस्ट बनी है वो है क्लेयर लॉम्बार्डेली और ये ब्रिटेन से हैं। She is from Britain, right. OECD कब बना था? 1961 में बना था और इंडिया इसका मेंबर तो नहीं है ओईसीडी का, लेकिन एक की इकोनॉमिक पार्टनर है। Ware housing development regulatory authority जो है भारत की, उसने एमओयू साइन करा है कौन से बैंक के साथ? ये प्रोड्यूस मार्केटिंग लोन के बारे में अवेयरनेस बताएगा, जो ई एन डब्ल्यू आर होता है उनके बारे में अवेयरनेस फैलाएगा। इसका क्या मतलब होता है? अब बेसिकली क्या होता है, अगर मान लो कोई किसान है, उसने किसी वेयर हाउस में कोई सामान रखा हुआ है, मान लीजिए एक किसान है, उसने गेहूँ रखा हुआ है एक वेयर हाउस में, और ये जो वेयर हाउस है इसमें उसने 20 लाख का गेहूँ रखा हुआ है किसान ने, तो इस 20 लाख रुपए के गेहूँ के बदले उसे वेयर हाउस वाले एक रिसिप्ट दे देंगे, जिसको बोलते हैं नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिप्ट। ओके, अगर वो इलेक्ट्रॉनिक रिसिप्ट है डिजिटल तो उसको बोलेंगे ई एन डब्ल्यू आर, यानी electronic negotiable ware house receipt. और इस रिसिप्ट के बदले, इस रिसिप्ट के एवज में वो बैंक से जाके लोन ले सकता है। ठीक है, तो वो प्रोड्यूस मार्केटिंग लोन ले सकता है against the electronic negotiable warehouse receipt. ये जो 20 लाख की जो रिसिप्ट है इसकी, उसको एक तरह से कोलेटरल हो जाएगा वो। और प्रोड्यूस मार्केटिंग लोन जो है इससे रूरल लिक्विडिटी इंप्रूव होती है, फार्मर की इनकम भी बढ़ती है, क्योंकि फार्मर को एकदम से पैसा चाहिए होता है मार्केटिंग करने के लिए अपने प्रोडक्ट्स की या उनको सेल करने के लिए, तो वो वेयर हाउस रिसिप्ट के अगेंस्ट ले सकता है, ई एन डब्ल्यू आर को कोलेटरल रखवा के वो ले सकता है, प्लेज कर सकता है उस रिसिप्ट को। तो इसके बारे में अवेयरनेस फैला, कौन फैलाएगा? इसके बारे में अवेयरनेस फैलाएगा State Bank of India. State Bank of India के साथ पार्टनरशिप करी है ware housing development regulatory authority ने। और ware housing regulatory development authority 2010 में बनी थी, 2010 में बनी थी। ये जो नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिप्ट का कॉन्सेप्ट है 2011 में लॉन्च किया था ministry of consumer affair food and public distribution ने। Is that clear? और इलेक्ट्रॉनिक नेगोशिएट, ये जो नेगोशिएबल वेयर हाउसिंग रिसिप्ट है ये कब लॉन्च हुई थी? 2017।
इनमें से कौन सा बैंक है जिसे अप्रूवल मिल गया है? ये Bharat bill payment operating unit खोल सकता है। और Bharat bill payment operating unit खोलने के लिए 25 करोड़ रुपए का आपको पैसा चाहिए आरबीआई की गाइडलाइंस के हिसाब से। Bharat bill payment operating unit जो है, इसमें बिल पेमेंट आप किसी भी तरह की कर सकते हैं। Electricity, phone, DTH, water, gas, loan repayment, EMI भर सकते हैं, फास्टैग रिचार्ज करवा सकते हैं, क्रेडिट कार्ड का बिल भर सकते हैं, तो ये सब आप कर सकते हैं। और payment and settlement system act जो 2007 में आया था उसके तहत आपको अप्रूवल मिलता है आरबीआई की तरफ से। तो ये मिला है अभी अभी पेटीएम पेमेंट बैंक को। Paytm payment bank. World economic forum ने इनमें से कौन से शहर को चुना है centre for the fourth industrial revolution setup करने के लिए? सी फोर आई आर. ये हेल्थ केयर और लाइफ साइंस पे फोकस करेंगे मेनली। ये अनाउंसमेंट इन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम डेवोस में की थी। तो याद रखिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन सेंटर बनेगा वो हैदराबाद में बनेगा भारत में। तो आंसर है हैदराबाद। ये एक autonomous non for profit organisation होगा जो हेल्थ केयर और लाइफ साइंसेज पे फोकस करेगा। आगे बढ़ते हैं। इनमें से दुनिया का जो लार्जेस्ट डेरिवेटिव एक्सचेंज है वो कौन सा बन गया in terms of the number of contracts traded? तो ये है national stock exchange. National stock exchange of India जो है ये सबसे बड़ा हमारा डेरिवेटिव एक्सचेंज है in terms of the number of contracts traded. ये रिपोर्ट दी फ्यूचर्स इंडस्ट्री एसोसिएशन ने। ये चौथी बार लगातार सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग यहीं पर होती है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे, और ऑफकोर्स ये मुंबई में है। एनएसई कब बना था? 1992 में बना था। ये भारत का पहला डीमैट इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज था। सबसे पुराना तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, लेकिन डीमैट जो आया था इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज वो इसी पे सबसे पहले आया था 1992 में। इनमें से टॉप प्रोक्योरिंग मिनिस्ट्री कौन सा रहा? गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पे सबसे ज़्यादा शॉपिंग किसने की एमएसएमई सेलर से 2022 में? अगर मैं मिनिस्ट्री की बात करूं तो वो रहा डिफेंस मिनिस्ट्री। तो आंसर है ministry of defence. Ministry of defence. अगर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की बात करें तो इन्होंने पंद्रह हज़ार सैंतालीस करोड़ रुपए की शॉपिंग की government e market place portal पे, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है वो इसमें नंबर वन रहा। अगर मैं स्टेट्स की बात करूं तो यूपी नंबर वन रहा। यूपी ने नौ हज़ार छः सौ बयालीस करोड़ रुपए की शॉपिंग की government e market place portal पे। Government e market place portal ministry of commerce के अंडर आता है और ये 2016 में लॉन्च किया गया था। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने 99 करोड़ रुपीज़ रेज करे हैं एलआईसी से टीयर टू बॉन्ड इशू करके? तो टीयर वन बॉन्ड भी होते हैं, टीयर टू बॉन्ड भी होते हैं। टीयर वन बॉन्ड जो होते हैं वो टीयर वन कैपिटल के द्वारा बैक्ड होते हैं और टीयर टू जो बॉन्ड होते हैं वो टीयर टू कैपिटल के द्वारा बैक्ड होते हैं। टीयर टू जो बॉन्ड होते हैं इनकी मैच्योरिटी दस साल है, राइट, और मिनिमम जो मैच्योरिटी होती है इनकी वो पाँच साल तो होती है, राइट। तो ये ध्यान रखना है आपको। और ये अभी अभी करे हैं एस बी एम बैंक इंडिया ने, तो आंसर है S B M bank India. इनमें से कौन से कंट्री ने एक डोमेस्टिक कार्ड स्कीम लॉन्च करी है जिसका नाम है एफ्रीगो?
एफ्रीगो को जो नाइजीरिया का सेंट्रल बैंक है उसने लॉन्च किया है, तो आंसर है नाइजीरिया। नाइजीरिया ने अपने नायरा के जो नोट हैं वो डिमोनेटाइज भी किए थे हज़ार पाँच सौ और दो सौ रुपये के, मतलब रुपये मतलब नायरा के। और एफ्रीगो कार्ड स्कीम क्या है? बेसिकली अफ्रीका को वो एक, मतलब नाइजीरिया जो है अपने आप को एक अफ्रीका का सबसे बड़ा कैशलेस सोसाइटी बनाना चाहता है, राइट। तो इन्होंने इनफैक्ट अफ्रीका का पहला डिजिटल करेंसी ई नायरा भी लॉन्च किया था अक्टूबर 2021 में। तो ये कार्ड इन्होंने लॉन्च किया है एफ्रीगो। विक्रम क्रेडिट कार्ड किसने लॉन्च किया है? Vikram credit card Indian defence, paramilitary और पुलिस के जो लोग हैं उनके लिए लॉन्च करा है bank of Baroda financial solutions limited ने। तो आंसर है ऑप्शन ए। इसमें कई तरह के बेनिफिट उन्हें दिए जाएंगे। ये रिपब्लिक डे से पहले लॉन्च किया था। और ऑलरेडी जो, जो bank of Baroda financial solution limited है यानी बी एफ एस एल, उनके कई कार्ड आते हैं। जैसे योद्धा कार्ड आता है हमारी इंडियन आर्मी के लिए, वरुणा कार्ड आता है हमारी नेवी के लिए, रक्षामय नाम का जो कार्ड है वो आता है इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए, और the sentinel नाम का जो कार्ड है वो इनका आता है हमारे असम राइफल्स के लिए। तो विक्रम क्रेडिट कार्ड में डिफेंस, पैरामिलिट्री और पुलिस पर्सोनेल जो है वो होंगे। Life time free credit card है, कोई चार्जेस नहीं लगेंगे इसमें। इसमें एक्सीडेंटल डेथ कवर मिलेगा 20 लाख का, फ्यूल सर फ्यूल वेवर मिलेगा 1%, fuel surcharge waiver, EMI offer होंगे अट्रैक्टिव, तो ये सब चीज़ें इन्हें मिलेंगी। National asset construction reconstruction company limited N A R C L, आपने बैड बैंक सुना है, उसमें दो चीज़ें होती हैं, एन ए आर सी एल और I D R C L. तो एन ए आर सी एल जो है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, इसने अपना पहला स्ट्रेस्ड एसेट कौन सा एक्वायर किया है? तो इन्होंने एक्वायर किया है जेपी इंफ्राटेक। तो आंसर है जेपी इंफ्राटेक। और ये आरबीआई ने नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल को जो है रेफ़र किया था 2017 में, और इसका काफ़ी एक्सपोजर है। तो ये बेसिकली क्या करेंगे, स्ट्रेस्ड एसेट इससे बाय कर लेंगे एन ए आर सी एल और फिर उसकी रिकवरी करेगा I D R C L. Is that clear? So that is what they want to do. और um, सरकारी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है तो काफ़ी भरोसेमंद भी है ये compare to other asset reconstruction companies which are private, and it is backed by the government of India. तो स्ट्रेस्ड एसेट को खरीद लेंगे ये जेपी इंफ्राटेक कंपनी के और फिर इनको रिकवरी की कोशिश करेंगे। अभी अभी कौन से बैंक ने एक credit card offering platform launch किया है जिसका नाम है स्वाइप अप? ये A U small finance bank ने करा है। A U small finance bank ये क्रेडिट कार्ड प्लेटफॉर्म है और क्रेडिट कार्ड यूज़र्स के लिए मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी की तरह काम करेगा। इसमें आप अपना जो कार्ड है वो अपग्रेड वगैरह भी करा सकते हैं, बहुत सारे बेनिफिट, कैशबैक वगैरह भी आपको यहाँ पे मिलेंगे।
एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड वो तीस हज़ार करोड़ रुपए मोबिलाइज कर चुका है, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि इस स्कीम में फाइनेंशियल ईयर 2025-26 तक कितना पैसा टोटल मोबिलाइज होगा। नाम से पता चल रहा है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, ये लॉन्च हुआ था जुलाई 2020 में। तो basically post harvest management facilities create करने के लिए होता है। तो इसमें एक लाख करोड़ रुपया सरकार डिसबर्स करेगी by the end of the financial year 2026। तो आंसर है एक लाख करोड़। और इसमें बेसिकली जो मीडियम या लॉन्ग टर्म लोन दिया जाता है किसानों को, कोल्ड स्टोरेज अगर उन्हें बनाना है, वेयर हाउस बनाना है, इन सब चीज़ों के लिए लोन मिलता है। तो ये ध्यान रखना है, इसको बोलते हैं एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने पाँच करोड़ रुपया डोनेट करा है केदारनाथ को, केदारनाथ उत्थान चैरिटेबल ट्रस्ट को? तो ये H D F C bank है, तो आंसर है H D F C bank. और H D F C bank जो जोशीमठ में लोग अफेक्ट हुए हैं उनके लिए भी काम कर रहा है। केदारनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट तेरह दिसंबर 2017 को ये बना था। What drive startup fund raising in India, ये अभी अभी एक आर्टिकल आया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। इसके हिसाब से सबसे ज़्यादा स्टार्टअप्स भारत में कहाँ पे हैं? तो 40% जो स्टार्टअप हैं वो बेंगलोर में थे, तो आंसर है बेंगलोर, ठीक है। दूसरे नंबर पे गुरुग्राम है जहाँ पे 16% स्टार्टअप है, और मुंबई जहाँ पे 15% स्टार्टअप्स हैं। टोटल अगर मैं बात करूं 12 जनवरी इस साल का, जो 12 जनवरी 2023 तक भारत में टोटल स्टार्टअप्स थे 87,988। भारत ने 1.99 बिलियन डॉलर का रेमिटेंस किया नवंबर 2022 में, सिर्फ एक महीने में, under the liberalise remittance scheme. आपको बताना है लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम में कितना पैसा आप फ्रीली रेमिट कर सकते हैं क्रॉस बॉर्डर। तो इसकी जो लिमिट है वो है 2.5 लाख डॉलर पर फाइनेंशियल ईयर में जो है आप आ, ये परमिसिबल है। तो all the resident individuals of India including minor, ये उनको अलाउ किया गया है कि वो ढाई लाख डॉलर पर फाइनेंशियल ईयर इतना पैसा वो बिना किसी रोक टोक के, ये आउटवर्ड रेमिटेंस की बात हो रही है, मतलब जो इंडिया से बाहर जाता है पैसा, तो एक व्यक्ति ढाई लाख डॉलर तक भेज सकता है, उसके ऊपर भेजेगा तो फिर सरकार की परमिशन वगैरह वो सब चीज़ें चाहिएंगी। इसको बोलते हैं लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम। जब ये स्कीम इनफैक्ट स्टार्ट हुई थी तो पच्चीस हज़ार डॉलर था, लेकिन बाद में फिर बढ़ा दिया अमाउंट और फिर अब ढाई लाख डॉलर है। अभी अभी कौन सी कंपनी ने एक इंश्योरेंस प्लान बनाया है? जीवन आज़ाद। जीवन आज़ाद एक guaranteed return life insurance plan है, तो ये एल आई सी ने शुरू करा है, तो आंसर है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। ये सेविंग लाइफ इंश्योरेंस प्लान है, यानी एंडाउमेंट प्लान है। इसमें प्रोटेक्शन भी मिलेगा आपको और सेविंग भी मिलेगी, यानी डेथ बेनिफिट भी मिलेगा और मैच्योरिटी बेनिफिट भी मिलेगा। Is that clear? तो इसमें जो मिनिमम सम अश्योर्ड होगा वो होगा दो लाख और मैक्सिमम जो सम अश्योर्ड होगा वो होगा पाँच लाख।
तो ये ध्यान रखिए, मिनिमम जो एज है एंट्री पे वो होनी चाहिए तीन महीने यानी नब्बे दिन, और मैक्सिमम एज जो है एंट्री पे वो होनी चाहिए पचास साल। इनमें से कौन सा बैंक है जिसे इंक्लूसिव फाइनेंस इंडिया अवार्ड मिला है क्योंकि इन्होंने फाइनेंशियल इंक्लूजन और इंक्लूसिव ग्रोथ को सपोर्ट किया है? तो ये है ESAF small finance bank. ESAF small finance bank, इसे मिला है ये अवार्ड। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं के पॉल थॉमस। इस बैंक का हेडक्वार्टर त्रिशूर केरला में है। 2017 में बना था ये बैंक। इनमें से पहला सरकारी बैंक कौन सा है जिसने फिक्स डिपॉजिट्स, जो क्रेडिट कार्ड है, फिक्स डिपॉजिट्स के अगेंस्ट देना स्टार्ट किया है डिजिटली? यानी अगर आपने बैंक में एफडी कराई हुई है तो आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा और तो ये आपको इशू करेगा credit card against the fixed deposit. ये है पीएनबी। तो आंसर है पंजाब नेशनल बैंक। और इसमें जितना पैसा आपने एफडी में डाला है उसकी 80 परसेंट क्रेडिट लिमिट आपको मिलेगी, 80 percent credit limit. Girls for tech STEM education programme, STEM मतलब साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ, ये कौन सी कंपनी ने भारत में लॉन्च किया है? ये मास्टर कार्ड ने इंडिया में लॉन्च किया है। तो आंसर है मास्टर कार्ड। ये इनका प्रोग्राम पहले से चल रहा है। इसमें वो लड़कियां जिनकी उम्र आठ से चौदह साल के बीच में हैं, जो सरकारी स्कूलों में पढ़ रही हैं, तो अभी तो दिल्ली में लॉन्च हुआ है ये, और उनको स्टेम में ट्रेनिंग दी जाएगी। Is that clear? तो ये मास्टर कार्ड चला रहा है इसको। इनमें से बेस्ट स्मॉल बैंक का अवार्ड किसे मिला? ये बेस्ट बैंक सर्वे हुआ बिजनेस टुडे केपीएमजी ने करवाया था। तो ये बेस्ट स्मॉल जो बैंक है वो है Tamil Nadu mercantile bank. Tamil Nadu mercantile bank. Is that clear? Reserve Bank of India ने कहा है कि according to the recent direction by RBI, any person looking to acquire more than how much percent stake in a bank will need prior approval from the RBI. कोई भी पर्सन अगर किसी बैंक में पाँच परसेंट से ज़्यादा अगर खरीदता है तो फिर उसे आरबीआई का अप्रूवल चाहिए होगा। Any person who wants to acquire more than five percent, ठीक है, तो उसको आरबीआई से परमिशन लेनी पड़ेगी। ये लेटेस्ट गाइडलाइन आई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। वीटीबी बैंक कौन से कंट्री का है? इसने direct payment in rupees start कर दिया है। तो वीटीबी बैंक रशिया का दूसरा सबसे बड़ा बैंक है, तो आंसर है रशिया। और रुपीज़ वगैरह में जो पेमेंट है इसने स्टार्ट करी है क्योंकि इंडिया बहुत सारी पेमेंट अपने रुपीज़ में कर रहा है अभी because of the American sanctions. इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने पार्टनर करा है डूअर्स एनजीओ के साथ? ये हिमाचल प्रदेश पुलिस को सपोर्ट कर रहे हैं फॉर एनहांसिंग रोड सेफ्टी। ये है general insurance company SBI, SBI general insurance company. ये इनका सीएसआर एक्टिविटी है, यानी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
साउथ इंडियन बैंक ने स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ एग्रीमेंट करा है। ये जो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डीलर हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा। भारत के जो एक्सपोर्ट हैं वो थोड़े कम हुए। अगर आप देखें दिसंबर के महीने में जो हमारे एक्सपोर्ट थे they were 34.48 billion dollar, right. और अगर आप हमारे जो अप्रैल से दिसंबर में अगर एक्सपोर्ट देखें तो वो 9% बढ़े हैं, they were around 332.76 billion dollar. हमारे इंपोर्ट थे 9 महीने में around 551.7 billion dollar. Wholesale price based inflation, W P I inflation हमारा दिसंबर में कितना था? तो जो डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन था हमारा वो था 4.95% which is within the control limit, it was less than 6%। इनमें से पहला पेमेंट गेटवे कौन सा है जो सी बी डी सी या डिजिटल रुपी ट्रांजैक्शन ऑफर कर रहा है ऑनलाइन मर्चेंट्स को ई कॉमर्स में? तो ये है सी सी एवेन्यू, सी सी एवेन्यू, ठीक है। सी सी एवेन्यू पेमेंट एग्रीगेटर भी है और पेमेंट गेटवे भी है। देखिए पेमेंट एग्रीगेटर जो होता है वो पेमेंट गेटवे की तरह काम कर सकता है, लेकिन पेमेंट गेटवे जो होता है वो पेमेंट एग्रीगेटर की तरह काम नहीं कर सकता। अगर आप कंफ्यूज हो कि सीसी एवेन्यू तो पेमेंट एग्रीगेटर है तो पेमेंट गेटवे क्यों लिखा है, तो पेमेंट एग्रीगेटर जो होते हैं उनके पास तो सभी कुछ है ना, तो वो तो पेमेंट गेटवे की तरह काम कर सकते हैं। तो सीसी एवेन्यू जो है उसने सीबीडीसी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को एनेबल कर दिया है। और बेसिकली आप जानते हैं जो रिटेल वाला सीबीडीसी है वो 1 दिसंबर को लॉन्च हुआ था, 1 दिसंबर 2022। और पहले फेज़ में मुंबई, न्यू दिल्ली, बेंगलोर और भुवनेश्वर में लॉन्च किया जाएगा। और टोटल 8 बैंक हैं जिन्हें अलाउ किया था। पहले फेज़ में S B I, I C I C I, Yes Bank और I D F C bank, और दूसरे फेज़ में bank of Baroda, U B I, H D F C और कोटक महिंद्रा, राइट। तो सीसी एवेन्यू जो है इन्फीबीम एवेन्यूज़ का फ्लैगशिप पेमेंट ब्रांड है और इसको पेमेंट एग्रीगेटर का लाइसेंस भी जो है आरबीआई से मिला हुआ है। रिलायंस जो रिटेल है, यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि ये पहला रिटेलर है जिसने डिजिटल रुपी को एक्सेप्ट करना स्टार्ट किया है फॉर सेल्स। इन्होंने इनका जो मुंबई में फ्रेश पिक स्टोर है वहाँ पे ये स्टार्ट किया है। तो दोनों में क्या डिफरेंस है? पहली, पहला जो पेमेंट गेटवे है उसने सीबीडीसी स्टार्ट किया तो आंसर हो जाएगा सीसी एवेन्यू, और पहली रिटेल कंपनी कौन सी है तो रिलायंस रिटेल। केनरा बैंक जो है उन्होंने अपना 40% जो स्टेक है commercial Indo bank LLC Moscow Russia, वो किसको बेच दिया है? तो केनरा बैंक जो है उसने अपना 40% स्टेक जो है commercial Indo bank LLC Moscow Russia वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेल कर दिया है। तो आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। ये जो सीआईबीएल कंपनी है ये जॉइंट वेंचर था रशिया में बिटवीन एसबीआई, एसबीआई में 40%, एसबीआई का 60% हिस्सा था पहले और केनरा बैंक का 40 था। तो इन्होंने अब 40 जो अपना पूरा इसको बेच दिया है, तो अब ये पूरा 100% owned by the State Bank of India हो गया है।
बॉम्बे हाई कोर्ट ने डिक्लेयर करा है RBI order to write off 8300 crore 81 bonds of which of the following bank as invalid. Bombay high court ने कहा है कि जो जो आरबीआई है उसने 8300 करोड़ रुपीस के जो 81 बॉन्ड हैं जो कौन से बैंक के जो राइट ऑफ किए थे वो इनवैलिड हैं, तो ये येस बैंक के हैं। तो आंसर है येस बैंक। और येस बैंक ने जो 81 बॉन्ड इशू किए थे उनको राइट ऑफ किया था बाद में 8300 करोड़ के वर्थ, तो आरबीआई का ऑर्डर था उनको राइट ऑफ करने का, तो वो बॉम्बे हाई कोर्ट ने अब इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया है। 81 बॉन्ड अनसिक्योर्ड बॉन्ड होते हैं और इनको राइट ऑफ कर दिया जाता है या इनको इक्विटी में कन्वर्ट दिया जाता है अगर कन्वर्ट कर दिया जाता है अगर बैंक को किसी तरह की फाइनेंशियल डिफिकल्टी आती है, राइट। बैंक्स 81 बॉन्ड क्यों इशू करते हैं? जिससे वो बेजल थ्री नॉर्म्स में कंप्लाइंट हो सकें, उनकी जो मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो सके। इनमें से कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इंफॉर्मेशन डेटाबेस लॉन्च करा है म्युनिसिपल बॉन्ड को लेकर? म्युनिसिपल बॉन्ड को लेकर सेबी ने लॉन्च करा है एक इंफॉर्मेशन डेटाबेस, क्योंकि लोगों को पता होना चाहिए कि क्या वो म्युनिसिपल बॉन्ड में इन्वेस्ट करें या ना करें। That is why उन्होंने लॉन्च किया लोगों को एजुकेट करने के लिए। फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड अभी अभी किसे मिला है? फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड, तो ये अवार्ड जो है के वेणु को दिया गया है। के वेणु, ये एक लिटरेरी अवार्ड है, मतलब साहित्य के लिए दिया जाता है फेडरल बैंक की तरफ से। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यह कहा है सॉवरन ग्रीन बॉन्ड जो हैं उनमें एफडीआई अलाउड है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट अलाउड है और उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जो भी ये आएगी ये एफएआर रूट से आएगी, यानी fully accessible route. Fully accessible route में जो एनआरआईज वगैरह होते हैं या जो भारत के बाहर लोग रह रहे हैं, राइट, जिनके पास ओ आई सी कार्ड है, overseas citizen of India, O C I card वगैरह है, तो उनको ये ओपन होता है, ठीक है, कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट कर सकते हैं बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के। तो सॉवरन ग्रीन बॉन्ड में भी जो है वो फुल्ली एक्सेसिबल रूट के थ्रू एनआरआईज इन्वेस्ट कर सकते हैं। और सॉवरन ग्रीन बॉन्ड आप जानते हैं सोलह हज़ार करोड़ रुपए के आरबीआई ऑक्शन करेगा, आठ हज़ार करोड़ ईच दो बार, तो टोटल सोलह हज़ार करोड़ के sovereign green bond. Green bond में जो पैसा आएगा उसको फिर ग्रीन प्रोजेक्ट्स में ही आरबीआई डिप्लॉय करेगा। ये था हमारा Banking Awareness वीडियो जनवरी 2023 का। मिल, भाग दो मिलते हैं आपसे फरवरी के पार्ट वन में। Thank you for watching Study IQ.